देश में लोकसभाद चुनाओ 2024 के परिणाम आने के साथ ही नितिश कुमार को ले कर चर्चाय खूब होने लगी सोशल मीडिया पर अब एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें नितिश कुमार एक फ्लाइट में बैठे हुए नजर आ रहे हैं उनके ठीक पीछे आरजेडी नेता ती जस्वी आदव दिख रहे हैं वीडियो को लेकर चर्चा इसलिए भी है क्योंकि बीते रोज जब चुनाओ के रिजल्ट में किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला तो आरजेडी के राजेसभा सांसद मनोज जाने कहा था कि इंडिये बिना जेडियू और टीडीपी की मदद के सत्ता में वापसी करना उसका मुश्किल है इसके बाद इंडिया गटबंधन की निगाहे इंतिश कुमार पर टिक गए और अब ये वीडियो चर्चा तो कोगी ही 5 जून को दिल्ली में इंडिये और इंडिया गटबंधन दोनों की ही बैठके अलग-अलग होनी है दोनों दल आगे की रणनीती को लेकर इस बैठक में चर्चा करेंगे इसी बैठक में भाग लेने बिहार के दोनों बड़े नेता पहुँचे हैं इंडिया की बैठक में शामिल होने के लिए बिहार के मुख्यमंतरी नेतिश कुमार और इंडिया गडबंधन की मीटिंग के लिए आर जीडी नेता और बिहार के पूर्व डिप्टेस ये तेजस्वी आदर दिल्ली आये हैं अब इसे इत्तिफाक कहें या कुछ और दोनों ही विस्तारा की एक ही फ्लाइट यूके 718 में हैं और सीटे भी आगे पीछे हैं और इस वीडियो ने लोगों के जहन में दिल्चस्पी पैदा कर दी है फ्लाइट लेने से पहले पटना एरपोर्ट से निकलने के वक्त तीजस्वी ने कहा कि देश में मूदी फैक्टर खत्म हो गया है देश का मिज़ाद जो है मोदी जी के खिलाफ रहा है और हमें ख yarज्शी है कि देश के लोगों ने तुऑ ने तकने के लिए मत किया और जो ताना शाही रही है मोदी जी उनको ऽबसुपायाइब लिए के देश के लोगों का जो मिज़ास है वो नफरत की राज़ती पसंदी करता है, वो बेकार की बाते सुनना नहीं चाहता है, काम की मुद्दे की बात सुनना चाहता है, दस साल में मोधी जी ने कोई रसाब ने जी लिए, तो जनता ने उनको सबक सिखाया है, तो हम लोग, सब लोग आज बैठक में आए हैं, शे नितिश के साथ एक ही फ्लाइट में जाने के सवाल पर उन्होंने उसको राकर कह दिया कि उन्हें नहीं पता कि नितिश कुमार भी इसी फ्लाइट से दिली जा रहे हैं, उनकी फ्लाइट का समय 10 बच कर 40 मिनट था, चर्चाहें भी खूब हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि चुना गर्णा के दौरान भी ऐसी खबरे आएं, जिसने इस बहस को और तूल दिया, बिहार में जेडियू ने 16 सीट पर अपने उमीदवार उतारे थे, इनमें से 12 सीटों पर उनको जीत मिली है, वहीं राज में भाजबस 17 सीटों पर चुना लड़ी और उन्हें जीत मिली 12 सीटो वोटो की गिनिती के दौरान जब नितीश की पार्टी जीत की और बढ़ रही थी, तभी ऐसी खबरे आएं कि कॉंग्रेस ने नितीश से बातचीत के चैनल खोल दिया है, इसके बाद अटकले शुरू हो गई, सोशल मीडिया पर नितीश कुमार को लेकर खूब मीम बनने ल अबादी, एक खबर ये भी आई कि बिहार के उपमुख्यमंत्री और भाजपा बिहार के अध्यक्ष सबराट चौधरी नितीश कुमार से मिलने के लिए उनके आवास पे पहुंचे थे, लेकिन उनसे कहा गया कि नितीश कुमार अभी खाना खा रहे हैं, इसलिए इंतजार करें, इसके बाद आरजेडी से राजसबा सांसर मनुझ जा ने भी अपने एक बयान में कह दिया कि 4 जून के बाद बिहार में कुछ भी हो सकता है, अलाकि इंडिया गट बंधन आगे की रणनीती के बारे में कुछ भी उन्होंने बताने से इंकार कर दिया है, साथ ही उन्ह के मंतरी जीतन रमांची ने भी जीत हासिल की है, वहीं आरजेडी को 4, कॉंग्रेस को 3 और CPI माले को 2 सीटों पर जीत मिली है, इसके लावा पूनिया से निर्दली उम्मीदवार पपूयादव को भी जीत मिली है, इस पूरी खबर पर आपकी जो भी राया है, आप हमें कॉ आए थे हमारे साथ ही दीपेंद्र गांधी, मेरा नाम है विकास वर्मा, देखते रहें दिल्लालन टॉप, शुक्रिया